हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे चटपटे मसालेदार pulao बनाने की रेसिपी। इसमें हमने सोया बड़ी और आलू डाले हैं। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और सिंपल है। सो टाइम को वेस्ट ना करते हुए रेसिपी को करते हैं स्टार्ट। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। अब हमने ली है सोया बड़ी, इनको हमने अच्छे से भिगो के फुला लिया है, सॉफ्ट हो गई हैं। भिगो के रख दिया था थोड़ी देर, तो अच्छे से पानी इनका निचोड़ लिया है। अब हम इनको रोस्ट करेंगे तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक। ये देखिए, अब इनको निकाल लेंगे। सेम कढ़ाई में अब डाल देंगे लौंग, तेज पत्ता, साथ में डाल देंगे जीरा। अब इनको अच्छे से रोस्ट कर देंगे। जीरा चटक गया है। अब डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। <clears throat> ये हमने एक प्याज लिया है। अच्छे से इसको भी रोस्ट करेंगे। यहाँ पे डाल देंगे तीन हरी मिर्च बीच में से काट के। अब लेंगे चावल आधा बाउल, इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब डाल देंगे अदरक लहसुन चॉप्ड किया हुआ या पेस्ट, जैसे आपको पसंद हो। सबको अच्छे से पकाएंगे। अब डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब डाल देंगे काली मिर्च थोड़ी सी। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब डालेंगे टमाटर चॉप्ड किया हुआ। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर को अच्छे से पकाएंगे। ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। ये देखिए टमाटर अच्छे से गल गए हैं, पक गए हैं। अब इसमें कितना प्यारा सा कलर आया है। ये देखिए टमाटर ने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। अब यहाँ पे डाल देंगे मंगोड़ी या फिर सोया बड़ी, और यहाँ पे डाल देंगे आलू बारीक कटे हुए। दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे ऐसे ही।
ये देखिए, अब डाल देंगे इसमें चावल। चावल हमने अच्छे से वॉश कर लिए थे। चावल को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐसे ही चलाएंगे इसको। चावल हमने लिए थे आधा बाउल, तो पानी हम डालेंगे पूरा एक बाउल। आप किसी भी कप से, कटोरी से नाप के डाल सकते हो। अगर एक कटोरी चावल है तो दो कटोरी पानी डालेंगे, मतलब जितना चावल है उसका दुगना हम पानी डालेंगे। अब इनको ढक के पकाएंगे। ये देखिए, बीच बीच में चेक करते रहेंगे। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा इनको चलाते रहें। देखिए, अब फिर से इनको ढक के पकाएंगे। तो ये देखिए, चावल बनके रेडी हो गए हैं। चावल अच्छे से गल गए हैं और इनमें कलर भी देखिए कितना अच्छा सा आया है। और ये बिल्कुल दाना अलग-अलग है, एक दूसरे से बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं। इसका ये मतलब है कि हमने पानी बराबर मात्रा में डाला है, ना तो कम है और ना ही बहुत ज़्यादा है। सो ऐसे ही pulao आप भी घर पे बनाएं और खाने का मज़ा लें। ये देखिए, सो अब हम इनको सर्व कर लेंगे। सो ये यहाँ पे मैंने बाउल में डाल लिया है। ये देखिए, चावल को मैंने अच्छे से सर्व कर लिया है। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। मेरी नई नई वीडियो सीखने के लिए मुझे सपोर्ट करें। Thanks for watching my video.